नमस्कार विद्यार्थियों, हम पढ़ रहे हैं हिंदी साहित्य में हिंदी काव्य पुस्तक का अध्याय तुलसीदास और तुलसीदास की विनय पत्रिका से जो पद लिए गए हैं उनका अध्ययन हम कर रहे हैं। आज विनय पत्रिका का पद जिसका हम अध्ययन करेंगे, कबहुक हो यही रहनी रहोगो, यह पद है, स्क्रीन पर है। कबहुक हो यही रहनी रहोगो, श्री रघुनाथ कृपाल कृपाते संत स्वभाव गहोगो। जथा लाभ संतोष सदा काहू सो कछु न चहोंगो, परहित निरत, निरत निरंतर मन क्रम वचन नेम निभाहोंगो। परुष वचन अति दुसह श्रवण सुनि तेहि पावक न दहोंगो। विगत मान सम शीतल मन पर गुण नहीं दोष कहोंगो। परिहरि देह जनित चिंता दुख सुख संबुद्धि सहोंगो। तुलसीदास प्रभु यही पत रही अविचल हरिभक्ति लहूं। यह पद गोस्वामी तुलसीदास द्वारा रचित है। उनकी प्रसिद्ध रचना विनय पत्रिका से लिया गया है। इसमें तुलसीदास द्वारा अपने आराध्य राम से अनुनय विनय किया जा रहा है, प्रार्थना कर रहा है, ऐसी कामना कर रहा है कि कि उनका स्वभाव भी संतों के स्वभाव जैसा हो जाए, या संतों का जैसा स्वभाव होता है वैसा स्वभाव प्राप्त करने की कामना वो करते हैं, ताकि वे अपने आराध्य राम की भक्ति में लीन हो सके, लीन रह सके। तो तुलसीदास अपने आराध्य राम से प्रार्थना करते हुए यह कामना कर रहे हैं और कह रहे हैं, कबहुक हों यही रहनी रहूँगा, या कब तक मैं इसी प्रकार रहता रहूँगा, मैं इसी प्रकार कब तक जीता रहूँगा। जो जीवन में जी रहा हूँ माया मोह से युक्त, ऐसा जीवन सांसारिकता से लिपटा हुआ, ऐसा जीवन में कब तक जीता रहूँगा। श्री रघुनाथ कृपाल कृपाते, कृपालु रघुनाथ जो कृपालु हैं राम, उनकी कृपा से संत स्वभाव गहूँ, संतों का स्वभाव प्राप्त करूँ। मैं कब राम की कृपा से संतों जैसा स्वभाव प्राप्त कर सकूँगा।
या मेरा स्वभाव संतों जैसे स्वभाव का कब होगा, ऐसी वो कामना कर रहे हैं। या संतों का स्वभाव प्राप्त करना चाहते हैं, उनके जैसा होना चाहते हैं। अब संतों का स्वभाव कैसा होता है वो बता रहे हैं। जथा लाभ संतोष सदा, जितना लाभ हो जाए उसी से संतुष्ट रहते हैं सदा। संतों का स्वभाव ऐसा होता है कि वो जितना मिल जाए, जितना लाभ हो, जितना उनके पास होता है, उसी से संतुष्ट रहते हैं, उसी से संतोष उनको मिल जाता है। काहू सो कछु न चाहूँ, किसी से कुछ नहीं चाहते, किसी से कोई शिकायत नहीं करते। उनके पास जितना है, जितना उनको मिल जाता है, उसी में संतुष्ट रहते हैं। तो ऐसा स्वभाव मेरा कब होगा, ऐसा स्वभाव वे प्राप्त करना चाहते हैं। तो तुलसीदास कह रहे हैं कि जितना लाभ या जितना होता है उसी से संतुष्ट रहते हैं, किसी से कोई शिकायत नहीं रहती, किसी से कुछ चाहते नहीं। ऐसा स्वभाव मेरा कब होगा। परहित निरत निरंतर मन क्रम वचन नेम निभाऊं। कब मैं ऐसा स्वभाव प्राप्त करूँगा कि जिसमें परहित, दूसरों के हित में निरत निरत रहूँगा, निरंतर सदा ही मैं हमेशा दूसरों के हित में ही लीन रहूँगा और मन क्रम और वचन से नेम निभाऊँगा, इसी नियम का निर्वाह करूँगा, इसी प्रकार के कार्य करता रहूँगा, मन वचन और क्रम से। कब ऐसा स्वभाव मेरा होगा या कब मुझे भगवान ऐसी मेरे ऊपर ऐसी कृपा करेंगे कि मैं संत का स्वभाव प्राप्त करूँ और इस प्रकार संतों का स्वभाव मुझे प्राप्त हो। परुष वचन, परुष यानी कठोर, वचन अति दुसह, दुसह सहन करना, दुसह यानी जिसको सहन करना कठिन हो, दुस्सह ऐसा। ऐसे वचन श्रवण, श्रवण यानी कानों से, सुन यानी सुन करके, ते ही पावक न दहूँगा, उनसे पावक यानी आग में, न दहूँगा यानी जलूँगा नहीं। तो यहाँ तुलसीदास जी कह रहे हैं कि दूसरों के असहनीय कठोर वचनों को सुन करके मैं क्रोध की आग में नहीं जलूँगा, ऐसा स्वभाव कब प्राप्त करूँगा, ऐसी स्थिति मेरी कब होएगी कि मैं दूसरों के कठोर असहनीय वचनों को सुन करके भी क्रोध की आग में नहीं जलूँगा। आगे कह रहे हैं, विगत मान सम शीतल मन पर गुण नहीं दोष दहूँ। विगत मान, मैं मान यानी अभिमान, अहंकार, अहम, व्यर्थ का अभिमान नहीं करूँगा। समशीतल मन और हमेशा अपने मन को शीतल रखूँगा, अहंकार नहीं करूँगा, अभिमान नहीं रखूँ और मन को हमेशा शीतल रखूँ, पर गुण नहीं दोष कहूँ। हमेशा पर गुण, दूसरों के गुणों का ही बखान करूँगा और नहीं दोष कहूँ, किसी के दोषों का वर्णन नहीं करूँ। ऐसी स्थिति मेरी कब होगी, कब मुझे ऐसा स्वभाव प्राप्त होगा। परिहरि, परिहरि यानी त्याग देना, छोड़ देना। देह जनित चिंता, देह की चिंता को, दुख सुख समबुद्धि सहूं, या मेरी ऐसी स्थिति मुझे कब कब प्राप्त होगी कि मैं अपनी देह की चिंता को भी त्याग दूँगा, देह की चिंता नहीं करूँगा और दुख सुख में हर स्थिति में समबुद्धि रहूँगा, समान स्थिति रखूँगा। दुख सुख में एक समान, इन दोनों में समानता समत्व भाव रखूँगा। ऐसी स्थिति कब प्राप्त होगी, ऐसा संतों का स्वभाव मुझे कब मिलेगा, कब भगवान मेरे ऊपर कृपा करेंगे। तुलसीदास कह रहे हैं कि प्रभु यही पथ रही अविचल हरि भक्ति लहूं। तो यहाँ तुलसीदास कह रहे हैं कि प्रभु की यही कृपा मेरे ऊपर हो जाए और मुझे ऐसा स्वभाव प्राप्त हो जाए, ऐसी स्थिति मेरी हो जाए, तो मैं अविचलित होकर, अविचल होकर के हमेशा हरि भक्ति में ही लीन रहूँगा, अपने मन को हरि भक्ति में ही लगाए रखूँगा। तो इस पद में तुलसीदास ने संतों के जैसा जीवन पाने की कामना अपने आराध्य राम से की है और संतों के जीवन की विशेषताओं को भी इसमें बताया है कि किस प्रकार का उनका जीवन होता है। वे थोड़े में संतुष्ट होने वाले होते हैं, मन वचन क्रम से किसी को ठेस नहीं पहुंचाते, दूसरों के कठोर वचनों को भी आसानी से सहन कर लेते हैं, उनको क्रोध नहीं होता, अभिमान नहीं होता, उनका मन हमेशा समत्व भाव रखता है, दुख सुख में एक जैसे रखते हैं, दूसरों के ऊपर दोषारोपण नहीं करते, देह की चिंता नहीं करते। ये सारे गुण होते हैं संतों के। तो इस प्रकार के संतों का स्वभाव और संतों के गुण प्राप्त करना चाहते हैं तुलसीदास, इसीलिए वह अपने आराध्य राम से प्रार्थना करते हैं, कामना करते हैं और उनकी कृपा प्राप्त करना चाहते हैं और उनकी भक्ति में लीन रहना चाहते हैं। अनुप्रास और काव्यलिंग अलंकार हैं, पद गेय हैं और उनकी भक्ति दास्य भाव की, सेव्य सेवक भाव की भक्ति का प्रयोग है। धन्यवाद।